करीब आठ वजे इनके मोवाइल पर एक अग्याद मोवाइल से पोन आया और इनसे पांच्ता कुर्प्या की रंगदारी की मांग की और नहीं देने पर इनके परिवाइल को हत्या करने की धॉम्टी थी गए नमस्कार आप देख रहे से साइटू मैं दिविंदर सिंग लड़ू अगर आमला है बैपास थाना च्छेत्र के करमली चक का एक कूट करोबारी से 16-8-2024 को पांच लाक रुप्ये की रंगदारी मांगी जाती है और रंगदारी नहीं देने के करम में हो चकता है उनके परिवार वाले को हत्या कर देगा इस पुड़े मामले में करवारी ने बैपास थाना में लिखित आवेदन देकर न्याय की गुहार लगा है सबसे पहले सुनते हैं कि बैपास थाना जैक्ट एक्सप्रेस बारता कर क्या कुछ करें उनकी बात को सुन लेते हैं दिनांग 16-24 को एक आवेदक अमित कुमार जिनका कूट्रा फैक्टरी है करमली चक में वो थाना आया और बताए कि आज सुपर करीब 8 बजे इनके मोवाइल पर एका घ्यात मोवाइल से फोन आया और इनसे पांचला कुल्प्या की रंगदारी की मांग की और नहीं देने प परदारी कादी को अबत कराया गया और पुलिशर दिक्ष्टर पुर्वी सरके द्वारा अनमंदर पुलिष प्रादी काडी सीटी 2 सरके नेत्रित में एक टीम का गठन किया गया तुम द्वारा तकनिकी साक और अन्बिंद्दों पनान सुधान करते हुए कांड में सनलित एक अपराद तर्मी को कांड में परिफ्ट रंगदारी मांगने वाले मोबाइल के साथ पकड़ा गया है इन्होंने अपने शुकार्थी ब्यान में एक अन सहयोगी का नाम बता है जिरके गिरफ्तारी एतुछ अपमाडी किया जा रहा है ये ते बैपास थाना दक्चर राजेश कुमार जहा जिने बताया है कि रंगदारी मांगने वाला एक अभिवत को मोबाइल सहीत को गिरफ्तार किया गया है एक पूरे मामले में जब बढ़िये अधिकारी को अभगत कराने के बाद सिटी एस्पी इस्ट ने स्टीपी ओखंड़ टू के डाक्टर गवर्ण पुमार के नितित में टीम गठित कर टक्निकी अनुसंदान के जड़िए एक अभिवत को गिरफ्तार हुई है और से से एक अन्य अपने साथी का नाम बता है तो कहने कही रूप से जब देखा जाता है तो अगर इस तरह का अलोन नंबर से अग्यात नंबर से अगर आपके पास कॉल आ है तो होश यार साबधान SSI2 आप देखते रहिए लाइक कीजिए जहिन